हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका। कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, Railway Group D परीक्षा चल रही है, आपको पता है, और ये अपने अंतिम पड़ाव पे है, लगभग खत्म होने की स्थिति में है। ऐसे में Railway Group D का रिजल्ट कब आएगा, पीटी कब होगा, डीवी कब होगा, इसको लेकर एक नोटिस आपने देखा होगा, सुना होगा, इस पर ही हम विशेष रूप से यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो नीचे रेड कलर में एक सब्सक्राइब का बटन बना होगा, उसको दबाकर हमारे चैनल से जुड़ जाएं, जिससे आपको रेलवे की अपडेट तुरंत की तुरंत मिलती रहेगी। अब आइए आगे बढ़ चलते हैं। वीडियो के शुरुआत में रेगुलर आपसे एक सवाल पूछते हैं, जिसका उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में अगर आप सबसे पहले देते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में आपका नाम लिया जाता है। पिछले सवाल का सबसे तेज उत्तर विवेक सागर नाम के विद्यार्थी ने दिया था। आज का सवाल आपके स्क्रीन पर है, नीचे कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दीजिए। तो ये नोटिस आपके पास आप देख पा रहे होंगे, ये ऑफिशियल नोटिस है Government of India, Ministry of Railways, Railway Recruitment Board की तरफ से, न्यू दिल्ली, डेट 3 अक्टूबर 2022। इसमें जो मेन चीज पढ़ने वाली है वो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। अगर हम चीजों को आपके समझ में एक एक करके रखते हैं और आपको दिखाने का प्रयास करते हैं तो यहाँ पे Railway Group D को लेकर अगर हम बात करेंगे, आपका जो सीबीटी का रिजल्ट है यहाँ पे लिखा हुआ है, ये आपका कब आ जाएगा? दिसंबर 2022 में आ जाएगा। जो आपने परीक्षा दी है, जो बहुत सारे बच्चे दे रहे हैं, दिसंबर 2022 तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। और यहीं पे आगे लिखा हुआ है आपका जो पीटी है ये आपका जनवरी 2023 में होने की संभावना है। और आपका यहाँ पे जो डीवी है वो आपका कब हो जाएगा? ये आपका कब हो जाएगा भाई? फरवरी 2023 में आपका ये हो जाएगा। और आपका मार्च अप्रैल 2023 में आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगी। यहाँ पे ये नोटिस था जिसमें सब कुछ साफ साफ लिखा हुआ है। तो आप जो परीक्षाएं दे रहे हैं इसके लिए जो आपका रिजल्ट है वो दिसंबर 2022 में आ जाएगा। उसके बाद आपका पीईटी कब होगा? जनवरी 2023 में। आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा? ये आपका फरवरी 2023 में होगा। अपॉइंटमेंट कब होगी? मार्च अप्रैल 2023 तक हो जाएगी। तो ये बड़ी अच्छी अपडेट है, बड़ी अपडेट है जो आप देख पा रहे होंगे। और ये है Railway Group D वालों के लिए। और बाकी आप में से जो बच्चे पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं और आगे की अपडेट चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।